हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। Welcome back to my channel khana pakana। आज हम बनाने वाले हैं इफ्तार में कुछ स्पेशल क्रिस्पी और टेस्टी, बिल्कुल मार्केट में जैसे हलवाई के पास मिलते हैं भजिए, बहुत ही यम्मी और टेस्टी, ऊपर से क्रिस्पी क्रिस्पी। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पर एक मीडियम साइज़ की प्याज को थोड़ा बारीक चॉप करके लिए। यहाँ पर मैं कम क्वांटिटी का बना रही हूँ, एक कप बेसन के करीब। तो इसमें हमने एक हरी मिर्च को बारीक चॉप करके लिए, इसमें थोड़ा सा हरा धनिया ऐड कर देते हैं और एक कप बेसन ऐड करेंगे। ये बहुत ही अच्छा और टेस्टी झटपट बन जाता है। हार्डली पाँच मिनट में जो हमारे बेसन के पकोड़े वो रेडी हो जाते हैं। तो यहाँ पर देखिए एक कप मैंने बेसन ऐड कर दिए। इसमें हम एकदम एक पिंच यहाँ पर बेकिंग सोडा ऐड करेंगे और स्वाद अनुसार नमक ऐड कर देते हैं और इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसका अच्छा से एक बैटर बना लेते हैं। अगर आप इस तरीके से स्टेप बाय स्टेप भजिए बनाते हैं, बहुत ही अच्छे और टेस्टी झटपट रेडी हो जाते हैं। यहाँ पर जैसा कि मैंने गैस पर तेल गरम करने के लिए रख दी हूँ और यहाँ पर मैं इसे मिक्स कर रही हूँ क्योंकि इफ्तार के वक्त बहुत ही कम टाइम बचा होता है तो हमें कुछ झटपट बनाना होता है। इसके लिए मैं आज ये बना रही हूँ। प्याज के पकोड़े बहुत ही अच्छे लगते हैं। आप इसे पुदीने की चटनी के साथ या तो सॉस के साथ में खा सकते हैं। यहाँ पर मेरा फर्स्ट बैच हो चुका है डीप फ्राई करके। यहाँ पर मैं सेकंड बैच में आपको बता रही हूँ। तो देखिए कितने ये अमेजिंग बने हुए, कितना क्रिस्पी दिख रहा है। देखिए ये भजिए सॉस के साथ, पुदीने की चटनी के साथ बहुत ही अच्छे लगते हैं। आप इसे पाव के साथ में भी खा सकते हैं। आप इसका कलर ही देख के अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इतने झटपट और इतने अच्छी तरीके से और बिना कोई ज़्यादा इसके अंदर मटेरियल यूज़ करते हुए हमने इतना अच्छा रेडी कर दिए। तो आप भी इस तरीके से बनाकर ज़रूर ट्राई करिए और आपके पकौड़े कैसे बने मुझे कमेंट करके बताइए। रेसिपी पसंद आए तो लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर करिए। Thank you, bye bye.